हेलो एवरीवन, सो आज का टॉपिक है हमारा coordinate geometry. Coordinate geometry ninth standard में भी हमने पढ़ा है। अब टेंथ स्टैंडर्ड में हम यहाँ पर जो सबसे पहले सीखेंगे वो ये सीखेंगे कि कैसे हम दो पॉइंट्स जिनका कोऑर्डिनेट हमें पता होगा उनके बीच का डिस्टेंस फाइंड आउट करते हैं। तो यहाँ पर हमारा जो एम है, ओके, अभी वो ये है कि ए बी का डिस्टेंस फाइंड आउट करना, जहाँ पर ए का कोऑर्डिनेट है x one comma y one और बी का कोऑर्डिनेट है x two comma y two. अच्छा, ये जो एक्स वन है इसको हम क्या कहते हैं? इसको हम कहते हैं एक्स कोऑर्डिनेट, ओके, या फिर हम कहते हैं एब्सिसा, ठीक है। और ये जो वाई वन है इसे हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं वाई कोऑर्डिनेट ऑफ ए, या फिर हम इसे कहते हैं ऑर्डिनेट। तो एब्सिसा एंड ऑर्डिनेट ये कभी-कभी बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि बार-बार वो एक्स कोऑर्डिनेट और वाई कोऑर्डिनेट ही यूज़ करते हैं, बट आपको एब्सिसा एंड ऑर्डिनेट भी पता होना चाहिए, ओके। तो अब जैसे यहाँ पर दो पॉइंट हमने लिया है, एक पॉइंट ए है, ओके, ए पॉइंट, और एक पॉइंट बी है, ओके। तो ए पॉइंट और बी पॉइंट, ये दो पॉइंट। अब मुझे इसके बीच का डिस्टेंस फाइंड आउट करना है। तो यहाँ पर ए बी, ओके, कैसे फाइंड आउट करना है? तो यहाँ पर हमने क्या किया, हमने ये एक इस तरह से हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की और बी से एक वर्टिकल लाइन ड्रॉ की। तो ए से जो हमने हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ की है, ओके, ए सी, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन है ए सी और ये जो बी सी है, अगर मैं सी का कोऑर्डिनेट फाइंड आउट करूं तो क्योंकि सी जो है वो ये वाई एक्सिस से एक्स टू डिस्टेंस पर है, ये एक्स कोऑर्डिनेट क्या होता है, वाई एक्सिस से कितना डिस्टेंस है, एक्स टू है, तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट एक्स टू हो गया। सिमिलरली अगर मैं वाई कोऑर्डिनेट देखूं कि भाई एक्स एक्सिस से कितना डिस्टेंस पे है, तो ये क्या होगा, वाई वन होगा। तो ये x two comma y one, ये मेरा सी का कोऑर्डिनेट हो गया। अब पाइथागोरस थ्योरम अगर हम अप्लाई करें, क्योंकि एंगल सी 90 डिग्री है, तो पाइथागोरस थ्योरम अप्लाई करें तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं A B square, A B square can be written as A C square plus B C square, right. तो यहाँ पर ए सी स्क्वायर, तो ए सी, ए से सी, तो ये जो डिस्टेंस है ए सी, हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस, ये आपको क्या मिलेगा, ये आपको मिलेगा x two minus x one का होल स्क्वायर प्लस ये जो डिस्टेंस बी टी, बी सी है, बी सी, ये हमें क्या मिलेगा, ये हमें मिलेगा y two minus y one the whole square, okay. तो A B square is equal to, देखिए ये ए सी क्योंकि ये एक्स एक्सेस के पैरेलल है तो इनके एक्स कोऑर्डिनेट के डिफरेंस से मुझे ये लेंथ मिल जाता है ए सी और क्योंकि ये वाई एक्सेस के पैरेलल है तो इनके वाई कोऑर्डिनेट के डिफरेंस से मुझे लेंथ मिल जाती है बी सी तो ये जो बी सी है, ये आपको y two minus y one मिलती है और ये जो ए सी है, ये आपको x two minus x one मिलती है। तो यहाँ पर इसलिए हमने x two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square लिखा। ये आपका distance A B so therefore A B square मिल गया है तो A B A B find out करने के लिए हम क्या करेंगे? We will take square root तो स्क्वायर रूट लेंगे और स्क्वायर रूट में ये क्या होगा? X two minus x one का होल स्क्वायर प्लस क्या होगा? Y two minus y one का होल स्क्वायर तो ये हमारा हो गया distance A B A B is equal to root of x two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square तो अब फ्यूचर में कभी भी आपको दो पॉइंट दिए होंगे और अगर डिस्टेंस फाइंड आउट करना है तो सिंपली ये डिस्टेंस फॉर्मूला हम अप्लाई कर सकते हैं। चलिए, अब कुछ प्रॉब्लम ये प्रॉब्लम आपके टेक्स्ट बुक एन के टेक्स्ट बुक से हम कंसिडर कर रहे हैं एक्सरसाइज नंबर 7.1 यहाँ पर है find the distance between the following pair of point तो पहला यहाँ पर ये दो पॉइंट दिया हुआ है तो यहाँ पर हम अज्यूम कर लेते हैं ए ए अज्यूम कर लेते हैं पहले क्वेश्चन में कि ए का कोऑर्डिनेट क्या है टू कॉमा थ्री जनरली ये तीन लाइन से शो करते हैं या जस्ट सिंपली ऐसे लिख देते हैं ए टू कॉमा थ्री और बी यहाँ पर फोर कॉमा वन। तो by distance formula by distance formula d equal to actually यहाँ पर मैं फॉर्मूला लिख देता हूँ पहले। ओके फॉर्मूला क्या है? X two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square क्योंकि क्या है कभी कभी टीचर्स को समझना होता है कि आपको फॉर्मूला पता है, नहीं पता है तो यहाँ पर ये फॉर्मूला लिख दिया मैंने। तो देयरफॉर ए बी ये जो डिस्टेंस ए बी होगा, ये क्या हो जाएगा? Root of now x two यहाँ पर ये ये हम कंसिडर कर लेते हैं कि ये एक्स वन वाई वन है और ये हम कंसिडर कर लेते हैं कि ये एक्स टू वाई टू है। ठीक है? तो x two minus x one that is four minus two अच्छा क्या अगर आपने टू माइनस फोर लिखा तो गलत हो जाएगा? नहीं गलत होगा क्योंकि हम स्क्वायर कर रहे हैं तो आप x two minus x one लें या x one minus x two लें स्क्वायर करने के बाद आपको पॉजिटिव रिजल्ट ही मिलेगा। बट ठीक है, जैसा फॉर्मूला लिखा है वैसा यूज़ कीजिए, कोई तकलीफ़ नहीं है। तो यहाँ पर ये क्या होगा, वन माइनस थ्री का होल स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। So this is equals to root of यहाँ पर फोर माइनस टू मैं वर्टिकली लिख देता हूँ, इस साइड में लिखने से अच्छा है। तो यहाँ पर लिख लेते हैं is equals to root of four minus two is two two का square four plus one minus three minus two minus two का स्क्वायर फोर। तो ये कितना हो गया, फोर टाइम्स टू हो गया या टू टाइम्स फोर हो गया ना, फोर दो बार ऐड हो रहा है। मैंने ऐसा क्यों लिखा? क्योंकि जो फोर है, फोर का स्क्वायर रूट टू होता है, तो टू को हम बाहर ले सकते हैं, टू रूट टू ये आंसर हो जाएगा। स्क्वायर रूट ऑफ फोर क्यों ऐसा किया? क्योंकि स्क्वायर रूट ऑफ फोर क्या होता है? टू होता है। तो ये जो टू है ये स्क्वायर रूट ऑफ फोर और फिर एक टू स्क्वायर रूट में रह गया। ओके, सो ये हो गया आपका answer A B. So this is A B, A B is equals to यहाँ पर two root two by distance formula. अब दूसरा क्वेश्चन इसी तरह से ये आप ट्राई करेंगे। ओके, ये सेकंड आप ट्राई कीजिए और फिर आंसर चेक करेंगे हम। वीडियो को पॉज कर सकते हैं। यहाँ पर अभी मैं वो फॉर्मूले लिख नहीं रहा हूँ, फॉर्मूले, लेकिन हर क्वेश्चन में आपको फॉर्मूले ज़रूर लिखने हैं। यहाँ पर मैं सिंपली सपोज़ इसको अगर कंसिडर करूँ, सी कंसिडर करूँ, सी माइनस फाइव सेवन, और डी कंसिडर करूँ माइनस वन थ्री, तो ये जो सी डी होगा by distance formula, this is going to be equal to minus one. अब निगेटिव नंबर को अगर हम सब्ट्रैक्ट करते हैं तो it will become plus, so minus one plus five का whole square plus three minus seven का whole square. This C D is equal to root of now minus one plus five कितना होगा? फोर होगा, तो ये फोर का स्क्वायर हो गया, प्लस थ्री माइनस सेवन कितना होगा? माइनस फोर, तो ये माइनस फोर का स्क्वायर कितना होगा? सिक्सटीन ना, ये भी फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, तो बेटर फोर स्क्वायर लिखो या फिर आप सिक्सटीन लिख लो। तो यहाँ पर भी ये सिक्सटीन टाइम टू और सिक्सटीन का स्क्वायर रूट फोर, तो ये फोर रूट टू, ये डिस्टेंस सी डी। लास्ट में आप यूनिट लिख सकते हैं, हमें पता नहीं ये मीटर सेंटीमीटर क्या है, तो यूनिट। ओके, और लास्ट प्रॉब्लम यहाँ पर इसी तरह से थर्ड आपका ये सपोज एक्स वाई ले लेते हैं, कैपिटल एक्स ये ले लेते हैं A comma B, A comma B, sorry positive B है, और वाई ले लेते हैं minus A comma minus B. Okay, तो देयरफॉर ये जो एक्स वाई होगा ये हो जाएगा रूट ऑफ, अच्छा माइनस ए माइनस ए ये भी आप कर सकते हैं, minus A minus A subtract किया इसका square plus minus B minus B square, तो minus A minus A two time है तो क्या हो गया माइनस टू ए का square plus minus two B का स्क्वायर, सो ये रूट में माइनस टू ए का स्क्वायर होगा फोर ए स्क्वायर प्लस ये होगा four B square is equal to root में ये फोर कॉमन A square plus B square. Okay, so four का square root, therefore x y, four का स्क्वायर रूट क्या होता है टू, सो ये हो जाएगा टू रूट ऑफ यहाँ पर क्या होगा A square plus B square, right. ये आपका क्या है X Y, right, this is your X Y, fine, done. Okay, चलिए second question, find the distance between point zero zero and thirty six fifteen. Can you now find the distance between the two town A and B discussed in section 7.2। Okay, तो सेक्शन 7.2 अब मैं यहाँ पर डिस्कस नहीं कर रहा, आप जाके देख लेना। यहाँ पर पॉइंट ए ये दिया है ज़ीरो ज़ीरो और दूसरा पॉइंट बी दिया है थर्टी सिक्स फिफ्टीन, और हमें क्या करना है, डिस्टेंस फाइंड आउट करना है between A B. So A B is equals to यहाँ पर क्या होगा, root of thirty six minus zero square plus fifteen minus zero square. तो देयरफॉर ये जो ए बी है is equals to root of thirty six का स्क्वायर कितना हो गया, thirty six into thirty six, six six ज़ा थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स थ्री ज़ा एटीन, एटीन प्लस थ्री ट्वेंटी वन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, वन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, वन टेन। ओके, सो ये six nine two one, one two nine six, one two nine six plus fifteen का square two twenty five. So this A B distance यहाँ पर आ, अगर मैंने ऊपर नहीं लिखा है तो यहाँ पर आप साइड में यहाँ पर लिख सकते हैं using distance formula. Okay, D equal to root of x two minus x one the whole square plus y two minus y one the whole square. So this distance AB will be equal to root of now 6 plus 5 11, then 9 plus 1 10, 10 plus 2 it is 12, 1, 2 plus 1 3, 3 plus 2 it is 5, and then this is 1, 1 5 2 1. Okay, एक बार क्रॉस चेक कर लेता हूँ मैं। ओके, यहाँ पर 36 का स्क्वायर था, 36 इंटू 36 1296 बराबर प्लस 225 1521, 15 का स्क्वायर Two twenty five okay done fine अब ये इसको रिड्यूस कर सकते हैं क्या? तो पहले तो फिफ्टीन ट्वेंटी वन देखते हैं डिवाइड होता है। Five plus one six two plus one three तो सिक्स प्लस थ्री नाइन तो थ्री से डिवाइड कर सकते हैं थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन फिर यहाँ पे टू टू डिवाइड नहीं होता थ्री से तो ज़ीरो ट्वेंटी वन थ्री सेवन ज़ा twenty one again seven plus five twelve three से डिवाइड होता है तो थ्री वन ज़ा थ्री टू ट्वेंटी थ्री सिक्स ज़ा एटीन टू ट्वेंटी सेवन थ्री nine ज़ा twenty seven one sixty nine one sixty nine thirteen का स्क्वायर है तो ये थर्टीन से डिवाइड होगा। थर्टीन वन ज़ा थर्टीन थर्टीन थ्री ज़ा थर्टी नाइन और फिर ये थर्टीन। सो यहाँ पर ये रूट में क्या हो गया? थ्री का पेयर हो गया, थ्री स्क्वायर और थर्टीन का पेयर हो गया, thirteen square. So that means I will write three into thirteen, okay, square root A B. So A B is equals to, therefore I will say कि ये जो ए बी है, this A B is equals to thirty nine, thirty nine unit, simple. अब यहाँ पे तीन पॉइंट दिए हैं, वन फाइव, दूसरा पॉइंट है टू थ्री और तीसरा पॉइंट है माइनस टू माइनस इलेवन। हमको शो करना है कि ये तीन पॉइंट कोलिनियर है। अभी कोलिनियर कैसे शो करेंगे? तो हम A B distance, B C distance और ए सी डिस्टेंस निकालेंगे और कोई भी दो सेगमेंट का सम थर्ड सेगमेंट के बराबर होगा, मतलब जो दो छोटे सेगमेंट होंगे उनको ऐड करके बड़ा सेगमेंट मिलेगा। अगर तीन पॉइंट कोलिनियर होते हैं तो ये कंडीशन होती है एक लाइन। <clears throat> समझो ये x है, y है, z है, तो क्लियरली आपको समझ में आता है कि X Y plus Y Z X Z होगा, ठीक है। तो तीन segment X Y, Y Z और एक्स जेड फाइंड आउट करना है और उस पर देखना है कि जो बड़ा सेगमेंट है क्या वो दो छोटे सेगमेंट का सम है या नहीं। तो यहाँ पर बाय डिस्टेंस फार्मूला हम कह सकते हैं, बाय डिस्टेंस फार्मूला, ओके। यहाँ पर फार्मूला आप लिख लीजिए, X two minus X one the square plus Y two minus Y one the square. By distance formula अगर मैं ए बी फाइंड आउट करूँ तो A B is root of two minus one का square plus three minus five का square which is equals to two minus one one, one का square one, three minus five minus two, minus two का स्क्वायर फोर। सो ये क्या हो गया, रूट फाइव हो गया। दूसरा अगर मैं बी सी फाइंड आउट करूँ, बी सी, तो root of B C minus two minus two का square plus minus eleven minus three का square. So minus two minus two minus four minus four का स्क्वायर सिक्सटीन और minus eleven minus three minus fifteen minus fifteen का स्क्वायर टू ट्वेंटी फाइव। तो ये हो गया रूट में six plus five eleven, two plus two four, two forty one. अब टू फोर्टी वन का स्क्वायर रूट नहीं होगा, जैसे फाइव का स्क्वायर रूट नहीं है, ये परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, मतलब परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो कोई इसको हम इंटीजर में कन्वर्ट नहीं करेंगे। और लास्ट हम ए सी फाइंड आउट कर लेंगे। A C, A C root of यहाँ पर माइनस टू माइनस वन का square plus minus eleven minus five का स्क्वायर। तो ये माइनस थ्री का स्क्वायर नाइन प्लस सिक्सटीन का square two fifty six, sixteen into sixteen याद है, हम्म, टू फिफ्टी सिक्स। तो two fifty six plus nine, this is five six two sixty five. Okay, अब इसमें सबसे बड़ा लेंथ क्या है, ए सी है, बट ये जो ए सी है this is not equal to sum of A B plus B C. ये दोनों को ऐड किया तो ये नहीं मिलेगा, राइट है, रूट में है ना, रूट में हम ऐसा नहीं कह सकते कि two forty one plus five, two forty one plus five यहाँ पर ये देखें तो नहीं, इसे हम, हमें डेसिमल में कन्वर्ट करना होगा अगर हम परफेक्टली इनकी वैल्यूज़ देखना चाहते हैं, बट श्योरली ये दोनों का सम रूट टू सिक्सटी फाइव नहीं होगा। ओके, क्योंकि ये भी इरेशनल नंबर, इरेशनल नंबर, ये भी इरेशनल नंबर है, तो कोई एक इरेशनल नंबर बाकी दो इरेशनल नंबर के सम के बराबर नहीं होता है। ओके, रेयरली नहीं होता। तो A C is not equal to A B plus B C, done. तो यहाँ पर हम क्या बोलेंगे, देयरफॉर, देयरफॉर हम बोलेंगे कि point A B and C and C are not collinear. Point A B C यहाँ पर कोलिनियर नहीं है। Fourth problem, check whether this three point are the vertices of isosceles triangle. अब आइसोसेलेस ट्रायंगल में क्या होता है, आइसोसेलेस ट्रायंगल में दो लेंथ सेम होती है। ओके, तो यहाँ पर अगर दो लेंथ सेम मिल गई हमें तो हम क्या बोलेंगे कि ये जो ट्रायंगल होगा ये आइसोसेलेस ट्रायंगल होगा। तो यहाँ पर हम कंसिडर करेंगे लेट वर्टेक्स ए कंसिडर कर लेते हैं फाइव कॉमा माइनस टू, वर्टेक्स बी कंसिडर कर लेते हैं सिक्स कॉमा फोर और वर्टेक्स सी कंसिडर कर लेते हैं सेवन कॉमा माइनस टू। तो ये ए बी सी चेक करना है कि ये आइसोसेलेस ट्रायंगल के वर्टाइसेस है या नहीं। So again by distance formula, अगर हम डिस्टेंस फार्मूला लगाएं तो A B is equal to क्या होगा, root of six minus five square plus four minus minus क्या होगा, four plus two square is equal to root of six minus five one हो गया, ये one plus four plus two ये सिक्स हो गया, सिक्स सिक्स का कितना हो गया, थर्टी सिक्स, रूट ऑफ ये क्या हो गया, थर्टी सेवन। ओके, ये ए बी हो गया। B C, so B C is root of ये सेवन माइनस सिक्स का square plus minus two minus four का स्क्वायर। तो सेवन माइनस सिक्स ये वन, वन का स्क्वायर प्लस ये माइनस सिक्स माइनस सिक्स का स्क्वायर कितना, थर्टी सिक्स। सो अगेन ये क्या हो गया, रूट थर्टी सेवन। तो दो साइड इक्वल ना, तो तीसरा साइड फाइंड आउट करने की ज़रूरत है क्या, नहीं है, लेकिन चलिए फाइंड आउट कर लेते हैं। A C, A C is equal to seven minus five का square plus minus two plus two का स्क्वायर। तो ये जो है ये आपका फोर, फोर प्लस ज़ीरो, तो ये आपका क्या हो गया, ये हो गया टू। तो दो साइड हैं root thirty seven, root thirty seven और तीसरी साइड है आपकी टू। तो डेफिनेटली एज यहाँ पर A B equal to B C है, ओके, देयरफॉर ट्रायंगल, ये जो ट्रायंगल ए बी सी है, A B C is isosceles triangle. Okay, तो ये आपने चेक किया कि ट्रायंगल जो है ये आइसोसेलेस ट्रायंगल है। ओके, अभी फिफ्थ प्रॉब्लम यहाँ पर दिया है कि in a classroom four friends are selected at point A B C and D as shown in the figure. Champa and Chameli, तो ये <clears throat> चार लोग हैं ए बी सी डी, ये चार पॉइंट पर। Champa and Chameli walk into the class and after observing for few minute, Champa Chameli, Champa ask Chameli, don't you think A B C D is a square? Chameli disagrees. Using the distance formula find which of them is correct. तो यहाँ पर पहले देखिए ए का कोऑर्डिनेट क्या है, ए का कोऑर्डिनेट है थ्री कॉमा फोर, बी का कोऑर्डिनेट, बी का कोऑर्डिनेट है सिक्स कॉमा सेवन, सी का कोऑर्डिनेट नाइन कॉमा फोर और डी का coordinate six comma one. Okay, ये ए बी सी डी चार कोऑर्डिनेट हो गए। अब कैसे पता चलेगा कि ये स्क्वायर है या नहीं? तो स्क्वायर की प्रॉपर्टी अगर हम डिस्टेंस लेंथ के फॉर्मेट में देखें तो जो चारों साइड होते हैं उनका लेंथ सेम होगा और जो डायगोनल होंगे उनका लेंथ भी सेम होगा। मतलब यहाँ पर हमें चाहिए A B equal to B C equal to C D equal to D A और हमें चाहिए A C is equal to B D. Okay, तो डिस्टेंस फॉर्मूले से ये हम फाइंड आउट करेंगे। तो पहला तो हम करेंगे ए बी। सो यहाँ पर ए बी कैलकुलेट कर लेते हैं। A B, A B is equal to distance formula apply करेंगे तो A B equal to root of लिख लेते हैं, ऊपर ऊपर आप मेंशन कर दीजिए बाय डिस्टेंस फार्मूला, ठीक है। Distance formula A B is equal to six minus three, six minus three का square plus seven minus four का स्क्वायर। तो सिक्स माइनस थ्री जो है वो है three, so six minus three three, three का square nine plus seven minus four ये थ्री, तो थ्री का स्क्वायर, थ्री का square nine, okay, nine plus nine, three क्यों लिखे, नाइन प्लस नाइन, तो nine plus nine is eighteen. A B is equal to root of eighteen. Okay, तो इसको अगर सिंप्लीफाई करके लिखेंगे तो थ्री रूट टू लिखेंगे। ज़रूरी है क्या लिखना थ्री रूट टू? ऐसा ज़रूरी नहीं है, आपने ए बी का length root eighteen find out कर लिया, ठीक है, बट सिंप्लीफाई अगर आपको समझ में आ रहा है तो कर लीजिए। फिर बी सी, बी सी का लेंथ फाइंड आउट करेंगे <clears throat> तो यहाँ पर B C nine minus six, तो नाइन माइनस सिक्स कितना, थ्री स्क्वायर, तो नाइन माइनस सिक्स का square plus four minus y coordinate four है, फोर माइनस सेवन स्क्वायर, तो थ्री का स्क्वायर, थ्री का स्क्वायर, ये भी आपका रूट एटीन मिलेगा, which is three root two. So B C का लेंथ भी सेम। सी डी, तो यहाँ पर सी डी डी का कोऑर्डिनेट सिक्स तो सिक्स माइनस नाइन और one minus four. Six minus nine का स्क्वायर प्लस वन माइनस फोर का स्क्वायर तो सिक्स माइनस नाइन हो गया माइनस थ्री माइनस थ्री का स्क्वायर हो गया नाइन प्लस ये भी हो गया nine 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 eighteen root eighteen root eighteen क्या होता है? थ्री रूट टू और last D A so D A तो three minus six square and four minus one square three minus six square plus four minus one square तो अगेन थ्री का square nine plus nine eighteen मतलब यहाँ पर आपको क्या मिलेगा? थ्री रूट टू तो ये A B B C C D और डी ए इक्वल तो हो गया। अगर सिर्फ़ चार साइड इक्वल है तो हमको एक चीज़ कंफर्म होती है कि ये एक रोम्बस होगा। अब ये एक स्क्वायर है या नहीं, उसके लिए मुझे ए सी निकालना है। So A C is equal to root of A C nine minus three और four minus four nine minus three का स्क्वायर प्लस फोर माइनस फोर का स्क्वायर फोर माइनस फोर तो ज़ीरो हो गया। नाइन माइनस थ्री सिक्स हो गया। सिक्स का स्क्वायर और फिर उसका स्क्वायर रूट तो ये रिज़ल्ट कितना मिलेगा? सिक्स और बी डी बी डी अगर फाइंड आउट करेंगे तो B D six minus six का square plus seven minus one का स्क्वायर। तो ये भी आपका सिक्स स्क्वायर रूट में है तो ये सिक्स आ गया तो A C equal to B D. So therefore therefore in quadrilateral A B C D A B equal to B C equal to C D equal to D A and A C is equal to B D. तो देयरफॉर ये जो है A B C D is a square. ये ए बी सी डी क्या है? It is a square. Done fifth problem okay यहीं पे स्टॉप करते हैं हम आज का लेक्चर ओके देख लेते हैं सिक्स प्रॉब्लम क्या है and then we decide okay ठीक है। तो ये फिफ्थ प्रॉब्लम यहाँ पर आज का लेक्चर हम ख़त्म करते हैं और फिर मिलेंगे कल और आगे के कुछ प्रॉब्लम्स और डिस्कस करेंगे। Thank you.